ओन्लाइन डिस्टन्स एजुकेशन भारतिय शिक्षा जगत में एक क्रांती लाने जा रहा है इससे दूर दरास के क्षेत्रों में जरूरी शिक्षा लोगों तक आसानी से पहुँच रही है भारत में ओन्लाइन डिस्टन्स एजुकेशन की मांग बहुत बढ़ रही है इंटरनेट और स्मार्ट फोन्स के आगमन, कारिक शमता बढ़ाने वाले कोर्सिस की उपलब्धता, कोर्सिस की विविदता, लोगों को ओन्लाइन डिस्टन्स एजुकेशन की ओर खीच रही है ओन्लाइन में फायदा ये है कि आप एक तो विराइटी, कोर्सिस की विराइटी जिसे आपने कहाँ, विराइटी काफी हो जाती है हमारे पास लगबग 200 के ओपर स्पेशलाइशन सब्जेक्स हैं, जो स्टूटिन ओन्लाइन में बढ़ सकता है जबकि क्लास्रूम में वो लगबग 40 के असपास ही पढ़ पाता है, क्योंकि उसका प्रोफेसर्स लिमिटेट हो जाते है बड़ ओन्लाइन में यह है कि हमारे पास जो फॉरं के प्रोफेसर्स हैं, उनके लेक्शेस हैं, इंडिस्ट्री एक्सपर्ट से उनके लेक्शेस हैं, वो सब अविलेबल है ओन्लाइन जो उस्टूटिन एक्सेस करके उससे नॉलेज ले सकता है हमारी वेबसाइट के थूर एड्मिशन ले सकते हैं, सेंटर्स के थूर एड्मिशन ले सकते हैं, हमारे जो दूसरे पोर्टल से उनके थूर एड्मिशन ले सकते हैं लगबख हमारे पास 30,000 बच्चे हैं जो हमने पासाओट की हैं अभी तक पिछले 6,000 चे साल के अंदर काफी अच्छा रिस्पॉंस है और न अबरे 5-5,000 बच्चे हम साल के अंडरोल कर रहे हैं इस गोई गोई Online distance education काफी high-tech है इसमें virtual classes और recorded lectures के द्वारा चात्र अच्छे अच्छे टीचर्स के lectures को सुन सकते हैं इसके अलावा वो अपने सवाल भी पूछ सकते हैं हमारा studio setup है जहां पर हम lecture broadcast करते हैं अब broadcasting जो broadcasting one way नहीं है two way है आप student यहां से lecture broadcast होगा real time basis पे student अपने laptop पे mobile पे कहीं पर भी उसको access कर सकता है देख सकता है प्रोफेसर को सुन सकता है lecture से ग्यान ले सकता है अगर उसको कुछ doubt है कुछ query है तो on the spot वो वहाँ पर hand raise करका एक option है जहां पर वो hand raise करके question भी पूछ सकता है प्रोफेसर से प्रोफेसर उसका answer देगा जो बाकी सब student भी सुनते हैं तो ultimately एक virtual classroom setup है जहां पर प्रोफेसर और ये भले फिजिकली प्रेसेंट नहीं हो बर वर्चुली एक जेके प्रेसेंट है ओनलाइन सिक्षा प्राप्त कर रहे चात्रों की परिक्षा भी ओनलाइन ही होती है ओनलाइन mode of education में examination का जो pattern है वो तीन तरीके के हमने रखा हुआ है जैसे online examination, assignment based, home based examination और project based examination online examination में student हमारे center पर जाएगा या हमारे authorize center पर जाएगा जहां पर जाके वो examination computer के सुन देगा second home based examination, project based examination में ऐसा है कि student को project दिया जाएगा, assignment दिया जाएगा वो assignment को complete करना है, वो assignment completely practical basis पर होगा for example, अगर कुछ analysis दिये हुए है, कुछ statistics निकालने है, तो statistics निकालके उसको implementation करके उसके project report बना के submit करना है, उसके basis को उसको grading मिलेगी और वो हर student के लिए unique है और थर्ड जो हमारे जो normal pattern examination होती है pen and paper की, जो तीन हिंटे के paper जो होते है normally 100 marks के, वो हमारे centers में होते हैं, तो student इन तीनों में से कोई भी option ले सकता है माना जा रहा है कि online distance education आने वाले दिनों में भारतिये शिक्षा के स्वरूप को ही बदल देगा ये शिक्षा को दूर दरास के चात्रों तक पहुचाने में भी बहुत एहम होगा यही नहीं, उनके skill development में भी इसकी महत्वपून भूमिका रहेगी इसके अलावा इनके पार्ठेक्रम में भी बहुत विवित्ता है, जो useful और व्यभारिक है अब online distance education की universities भी भारत में खुलने लगी है